Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं रिव्यू करने वाला हूं swim hc cream के बारे में। दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल में बताऊंगा कि इसको आपने इस्तेमाल किस किस कंडीशन, स्किन कंडीशंस में करना है, इससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा दोस्तों, और किस स्किन कंडीशन में आपको ये इस्तेमाल नहीं करना है, फुल डिटेल में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर आप ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि हम आपके लिए लेकर आते रहें नई नई वीडियोस। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर जो है सबसे पहले मैं इसको बेनिफिट्स की बात करूंगा कि दोस्तों अगर आपको रेडनेस है, आपकी स्किन पे जो है काफ़ी ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हैं और आपके फेस पर कोई पुराने दाग धब्बे जो है काफ़ी पुराने समय से बने हुए हैं, कील मुहासों के निशान हैं या पिंपल्स के निशान हैं, तो दोस्तों आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स भी ले सकते हैं। इसको आपने जो है रात के समय इस्तेमाल करना है। रात को सो, सोने से पहले अच्छे से पहले आपने फेस को वॉश करना है और इस क्रीम को अप्लाई करके आप ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। लगातार जो है 4 से 5 हफ्ते इस्तेमाल करने से अंदर ही आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट्स देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसे जो है सिर्फ फेयरनेस के लिए यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको ये लगता है कि आपने सिर्फ गोरा होना है तभी आपने इस्तेमाल कर रहे हैं इस चीज़ के लिए, तो दोस्तों आप इसको इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स है, कील मुहासे हैं, किसी तरह कोई प्रॉब्लम है तभी आप इसे इस्तेमाल करें। इसे परमानेंटली और लगातार जो है काफ़ी लंबे समय तक आपने इस्तेमाल नहीं करना है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि इसके अंदर कौन कौन से इंग्रीडियंट है। इसके अंदर जो सबसे पहला जो इंग्रीडियंट आता है दोस्तों वो है हाइड्रोक्विनोन है, जो कि दोस्तों ब्लीच की तरह काम करता है, जो आपके डार्क स्पॉट्स को हल्का करता है और आपके फेयरनेस को बढ़ाता है। इसके अलावा जो है इसके अलावा अंदर है मोर्मेस्ट्रॉन है, जो कि एक स्टेरॉयड है, जो कि आपकी रेडनेस को पिंपल और पिंपल्स को जो निशान है उसको दूर करने का काम करता है। और अगली चीज़ आती है, तीसरी चीज़ है इसके अंदर, तो जो कि आपकी फेस पे ग्लोइनेस को बढ़ाता है और आपके फेस के रंग को साफ़ करता है। दोस्तों आपने इसको लगातार जो है आपने लंबे समय तक नहीं लगाना है, जस्ट 5 से 6 हफ्ते तक लगाना है और आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है और आपको बहुत जल्दी कोई भी प्रोडक्ट जो है सूट नहीं करता है, तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है किसी डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इस क्रीम को इस्तेमाल करें। अगर लेकिन अगर आपकी स्किन जो है काफ़ी ज़्यादा जो है कोई तरह कोई और स्किन प्रॉब्लम आपको नहीं है, आपकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन नहीं है, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप डॉक्टर से रिकमेंड करके लेंगे तो दोस्तों आपको बेस्ट रिजल्ट मिल पाएगा और आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको वो रिकमेंड करेंगे कि कितना और कितनी बार लगाना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस क्रीम के बारे में नॉलेज पहुँच सके।